नमस्कार दोस्तों, हम पढ़ रहे हैं दिल्ली सल्तनत। आज हम करेंगे तुगलक वंश का रिवीजन। तो वीडियो हमने डिटेल में बना चुकी है, जहां पर हम gayasuddin tuglak जो कि संस्थापक था उसके बारे में बनाई, उसके बाद मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में बनाई जो कि बहुत एजुकेटेड और बहुत मूर्ख टाइप का शासक था, और इसके बाद हमने firoj Shah Tughlaq एक क्रांतिकारी शासक के बारे में भी बना चुके हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम इन सभी चीजों को फटाफट से एक बार रिविजन कर लेंगे ताकि आपके जहन में भी आए और हमें भी मजा आए। और इसके अलावा अगर आप पूरी तीन वीडियो डिटेल नहीं देखना चाहते तो इस वीडियो को देख लेना, हो जाएगा, ठीक है। तो वही कॉन्सेप्ट रहेगा बट थोड़ा तेज रहेगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेते हैं तुगलक वंश के बारे में। तो तुगलक वंश की स्थापना 1320 में gayasuddin tuglak, जिसे गाजी मलिक नाम से जाना जाता है, उसके द्वारा की गई थी। वहीं तुगलक वंश का शासनकाल 1320 से 1414 तक रहा। वहीं यह दिल्ली सल्तनत का सबसे बड़ा शासनकाल भी था, ठीक है दोस्तों। दिल्ली सल्तनत में तुगलक वंश से सबसे अधिक टाइम तक शासन किया और कुछ क्रांतिकारी चीजें भी हुई। तो दोस्तों पहले पर हम पढ़ते हैं gayasuddin tuglak के बारे में, फिर पढ़ेंगे मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में, और फिर पढ़ेंगे firoj Shah Tughlaq, और उसके बाद पढ़ लेंगे जो भी अन्य शासक आए firoj Shah Tughlaq के बाद उनके बारे में। तो मुख्य तीन ही होने वाले हैं, गयासुद्दीन, फिरोज शाह और मोहम्मद बिन तुगलक। यह तीनों के बारे में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं, बाकी तो ऐसे ही वही थे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, पहला शासक कौन था। दोस्तों अब पढ़ते हैं gayasuddin tuglak के बारे में। तो gayasuddin tuglak का राज्याभिषेक 8 सितंबर 1320 में होता है। वहीं इसका शासनकाल 1320 से 1325 तक 5 वर्षों का रहता है, ठीक है। और इसकी राजधानी तुगलकाबाद दिल्ली में थी और इसे गाजी की उपाधि मिली थी और इसकी मृत्यु होती है फरवरी 1325 में कांडा मणिकपुर, ठीक है दोस्तों। तो यह था इसका बेसिक इंट्रोडक्शन। अब जान लेते हैं इसके कार्यों के बारे में। gayasuddin tuglak के कार्यों के बारे में बात करें तो इसने तुगलक वंश की स्थापना की, कृषि विकास के लिए इसके द्वारा पहली बार नहरें बनाई गई दिल्ली में। इसके अलावा डाक व्यवस्था को इसने तीव्रगामी और सशक्त बनाया और अमीरों से लूटे हुए जमीन को फिर से इसने वापस किया जो कि अलाउद्दीन खिलजी ने लूटी थी, और सिंचाई के लिए कुओं का निर्माण भी इसके द्वारा किया गया, जिन्हें हम डिटेल में पढ़ेंगे। gayasuddin tuglak के कार्यों के बारे में पढ़ें तो इसके द्वारा लगान के रूप में उपज का वन बाई टेन या वन बाई ट्वेल्व, ठीक है, दस या बारह परसेंट ही हिस्सा लेने का आदेश दिया गया। तो हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था कि जो क्या कहते हैं खिलजी वंश का जो शासक था अलाउद्दीन खिलजी, उसके द्वारा पचास प्रतिशत कर लिया जाता था उपज का, लेकिन इसके द्वारा वन बाई टेन और वन बाई ट्वेल्व ही हिस्सा लिया गया। परंतु इसके द्वारा अलाउद्दीन खिलजी द्वारा घोड़े दागने और चेहरे लिखवाने की प्रथा को बंद नहीं किया गया, यह सुचारू रूप से चले चलती गई, ठीक है। यह होते gayasuddin tuglak के कार्य। अब जान लेते हैं उसके सैन्य अभियान के बारे में।
तुगलक का पहला सैन्य अभियान था तेलंगाना अभियान। तो जूना खां के नेतृत्व में इसने तेलंगाना पर विजय की, जिसके बाद जूना खां का नाम मोहम्मद बिन तुगलक पड़ गया। तो जो मोहम्मद बिन तुगलक अगला शासक बनता है उसका नाम पहले क्या था? तो जूना खां था, जो कि किसके बाद बदला गया? तो तेलंगाना अभियान के बाद बदला गया। इसके बाद इसने तिरुहती विजय की, जो कि मंगोलों पर विजय थी। तो यह विजय जूना खां के नेतृत्व में हुई, यह विजय जूना खां ने ही की थी। ठीक है दोस्तों, तो यह थी मंगोल पर विजय, कौन सी? तिरुहती विजय। बाद गयासुद्दीन का खुद का जो सैन्य अभियान था तो वो था बंगाल अभियान। तो 1324 ईस्वी में बंगाल अभियान किया इसके द्वारा, परंतु जब यह बंगाल से वापस आ रहा था तो इसके द्वारा सूफी संत निजामुद्दीन औलिया को दिल्ली छोड़ने का आदेश दिया गया। पर इसके जवाब में निजामुद्दीन औलिया द्वारा कहा गया कि हुजूर दिल्ली दूर अर्थात हुजूर यानी कि राजा जी अभी दिल्ली दूर है, लेकिन और इसी के बाद इसकी मृत्यु हो जाती है, क्योंकि कितने लोग मतलब कई इतिहासकार कहते हैं कि निजामुद्दीन ने यह षड्यंत्र रचा था क्योंकि इसकी पॉपुलैरिटी बढ़ रही थी और गयासुद्दीन नहीं चाहता था कि उसकी पॉपुलैरिटी इतनी बढ़े दिल्ली में, जिस कारण उसने दिल्ली छोड़ने को कहा निजामुद्दीन औलिया को, जिस पर निजामुद्दीन ने व्यंग करते हुए कहा कि हुनूज दिल्ली अभी दूर है, तो जिस कारण उसके बाद इसकी वापस लौटते टाइम मृत्यु हो गई थी। क्योंकि एक बारे में अगर बात करें तो मार्च 1325 में इसकी मृत्यु होती है तुगलकाबाद से 8 किलोमीटर दूर। तो तुगलकाबाद क्या था? तो हमने पहला पढ़ा था कि तुगलकाबाद gayasuddin tuglak की राजधानी बनाई गई थी। वहीं इससे 8 किलोमीटर दूर यह एक अफगानपुर के महल या महल कह सकते हैं या फिर झोपड़ी कह सकते हैं, क्योंकि जो सैनिक होते थे तो उनके द्वारा कैंप लगाया जाता था जहां पर वो सैन्य अभियान के दौरान रुकते थे, तो जिस कारण वहां के महल में जाता है और इसके ऊपर पूरा महल या छत गिर जाती है, जिस कारण इसकी मृत्यु हो जाती है। उसके बाद gayasuddin tuglak का मकबरा बनाया जाता है तुगलकाबाद में। तो यह था गयासुद्दीन का जन्म से लेकर अंतिम तक का सफर। तो आशा करता हूं कि समझ आ गया होगा। तो चलिए बढ़ते हैं और जानते हैं अपने अगले शासक, इसके बाद जो शासक आया था यानी कि मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में। बिन तुगलक के बारे में बात करें तो इसे जूना खां नाम से भी जाना जाता है, जिसका राज्याभिषेक 1325 में होता है। वहीं इसका शासनकाल जो चलता है वो 1325 से 1351 तक 26 वर्षों तक चलता है। इसके द्वारा राजधानी को देवगिरी बनाया जाता है 1327 में, पर विद्रोह के बाद यह फिर से अपनी राजधानी को दिल्ली में ले आता है। वहीं इसे उपाधि दी जाती है रक्त पिपासु और पागल सुल्तान की। ठीक है, वहीं मृत्यु की बात करें तो 20 मार्च 1351 में थट्टा पाकिस्तान में इसकी मृत्यु हो जाती है। यह था इसका बेसिक इंट्रोडक्शन। ठीक है, अगर आपको अलग से वीडियो देखनी है तो वो भी पढ़िए, देख सकते हैं आप। ठीक है, तो चलिए जानते हैं इसके कार्यों के बारे में, इसने क्या क्या काम किए थे। तो मोहम्मद बिन तुगलक की योजना यानी कि कार्यों के बारे में बात करें तो इसने मुख्य पांच काम किए जो कि पांचों के पांचों फ्लॉप रहे। तो इसके द्वारा दोआब में कर वृद्धि की गई, इसके अलावा राजधानी परिवर्तित किया गया, प्रतीक यानी कि सांकेतिक मुद्रा चलाई गई और खुरासान अभियान किया गया और कराचिल अभियान किया गया, जो कि सभी के सभी असफल रहे थे। ठीक है दोस्तों, तो यह पागल और मूर्ख टाइप का शासक था, पर दिल्ली सल्तनत का सबसे एजुकेटेड पर्सन भी था, परंतु इसकी योजनाएं बहुत खराब रही। तो हमने पिछली वीडियो में जाना था, अगर आपको डिटेलिंग जाननी है तो वो देख सकते हैं, पर रिवीजन जानना है तो इतना ही मिलेगा। ठीक है, तो चलिए इसके योजनाओं को एक बार डिटेल में समझ लेते हैं। तो क्या कहते हैं इसकी योजनाएं। इसकी पहली योजना थी दोआब कर वृद्धि। तो राज्य की आय बढ़ाने के लिए इसके द्वारा कर में वृद्धि की गई और इसकी शुरुआत सर्वप्रथम दोआब से की गई। तो दोआब क्या होता है? तो यह नदियों के बीच का एक ऐसा स्थान होता है जहां पर फसलें अच्छी होती हैं। ठीक है दोस्तों, यहां से भी नदी है, यहां से भी नदी है, तो इसे भरपूर मात्रा में तत्व मिलते हैं। ठीक है, भरपूर मात्रा में पोषण मिलता है, जिस कारण यहाँ का जो क्षेत्र होगा वो बड़ा उपजाऊ होगा। तो इसने यहाँ पर जो भी फसल उत्पादन होती थी उस पर कर लगाया था, परंतु जब इसने इसमें कर वृद्धि की तो वहां पर सूखा पड़ गया, यानी कि दोआब में अकाल सूखा पड़ गया, जिस कारण वहां के किसान राजा से उम्मीद कर रहे थे कि वो हमारी हेल्प करे, पर इसके द्वारा तो कर लगा दिया गया, तो जिस कारण किसानों ने इसका विद्रोह किया और इसे दोआब कर वृद्धि पर रोक लगानी पड़ी। जिसके बाद इसने किसानों का विद्रोह रोकने के लिए और उनकी मदद करने के लिए दीवाने अमीर कोही नामक विभाग की स्थापना की थी। तो दोस्तों पेपरों में पूछे जाता है कि दीवाने अमीर कोही नामक विभाग की स्थापना किसने की, तो मोहम्मद बिन तुगलक ने की। किनके लिए की? तो किसानों के लिए की। किस कारण? तो सूखा पड़ने के कारण जो किसानों को आर्थिक घाटा हुआ था या उनकी फसल बर्बाद हो गई थी, तो उसके लिए इस तरह काम किया गया था। ठीक है, तो चलिए जानते हैं इसकी दूसरी योजना के बारे में। दूसरी योजना थी राजधानी परिवर्तन। तो इसके द्वारा तेरह सौ सत्ताईस में दिल्ली से देवगिरी यानी कि दौलताबाद में राजधानी परिवर्तित की गई, जिसका मुख्य उद्देश्य था मंगोल आक्रमण से बचना और दक्षिण भारत में इस्लाम धर्म का प्रचार प्रसार करना। तो दिल्ली सल्तनत में हमने देखा ही है कि सबसे अधिक मंगोल आक्रमण ही होते थे और मंगोल हमेशा अपनी मुंह की खा के जाते थे। तो इसका उद्देश्य था कि हम यहाँ से अपनी राजधानी चेंज करके अगर जाएंगे, अ, म-, दौलताबाद जाएंगे तो जिस कारण हमें मंगोल आक्रमण से भी बच जाएंगे और दक्षिण में हमारे जो इस्लाम धर्म है उसका प्रचार प्रसार भी हो जाएगा। परंतु जब इसकी राजधानी वहां शिफ्ट की गई तो उत्तर भारत में उतना, अ, राजधानी यानी कि इसकी नजरें नहीं होती थी, तो जिस कारण प्रजा के विद्रोह के कारण इसे पुनः दिल्ली में अपनी राजधानी को लाना पड़ा था। ठीक है, तो यह भी असफल रहा था इसकी योजना। चलिए आगे जानते हैं और तीसरी योजना इसकी क्या कहती है वो देख लेते हैं। इसके द्वारा सांकेतिक मुद्रा भी चलाएगी। तो इसके द्वारा तांबे और कांसे के सिक्के चलाए गए जिनका मूल्य चांदी के टके के बराबर होता था, परंतु इसके द्वारा मुद्रा निर्माण गुप्त नहीं रखी गई। तो जैसे कि हमारे देश में मुद्रा निर्माण कौन करता है, तो आरबीआई करती है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। तो वो अपनी जो, अ, मुद्रा का क्राइटेरिया होता है या कैटेगरी होती है उसे गुप्त रखती है, उसे किसी को बताती नहीं है। चाहे हमारे पास नोट आ रहा है हम उसकी कॉपी नहीं कर सकते क्योंकि उसमें कुछ ऐसी चीजें होंगी जो आरबीआई ट्रैक कर लेगा। लेकिन इसके द्वारा मुद्रा निर्माण गुप्त नहीं रखा गया, जिस कारण इसके जो सिक्के थे उनकी नकल होने लगी। तो लोग इसके सिक्के लेते थे, वहीं उसकी कॉपी करके उन्हें मार्केट में चला लेते थे। और जब बात ये, राजा को पता चली कि मेरी मुद्रा की कॉपी हो रही है, तो इसके द्वारा योजना असफल ना हो जाए के कारण इसने जो क्या किया, तो आदेश जारी किया कि जिसके पास भी उसके द्वारा जो मुद्राएं चलाई गई थी, तांबे और कांसे के सिक्के, वो आ, क्या कहते हैं राजकोष में जमा किए जाएं और राजकोष से चांदी के सिक्के ले लिए जाएं। तो अभी तक तो लोग कॉपी कर रहे थे, चोरी छुप के कॉपी कर रहे थे, परंतु अब उन्हें राजा ने आदेश दे दिया, ऑर्डर दे दिया कि आप अपने नकली सिक्कों को लाओ, जमा करो और असली चांदी के सिक्के ले जाओ। तो अब जो लोग थे तो वो नकली सिक्के और छापने लगे, ठीक है, दबाकर नकली सिक्के छापने लगे और यहाँ राजकोष में आते तो और वहां से ले जाते असली सिक्के। तो जिस कारण इसके जो नकली सिक्कों की खपत और ज्यादा होगी, तो यह भी एक हिसाब से आ, क्या हो गया, असफल हो गया इसका अभियान। इसके बाद बात करते हैं इसके खुरासान अभियान की। तो इसके द्वारा खुरासान अभियान किया गया। इस समय खुरासान ईरान में मंगोलों का पतन हो रहा था। तो मंगोलों ने सबसे अधिक आक्रमण किए थे दिल्ली सल्तनत में, तो मंगोलों का यहाँ पर पतन हो रहा था, जिस कारण उसे लगने लगा, किसे लगने लगा, मोहम्मद बिन तुगलक को लगने लगा कि यहाँ पर तो मंगोल है नहीं, अगर हम अटैक करते हैं तो यहाँ पर मंगोल तो चले जाएंगे और हमारा शासन हो जाएगा। तो जिस कारण उसने राज्य को अपने वश में करने के लिए योजना बनाई, जहां उसके द्वारा तीन लाख सत्तर हजार सैनिकों को एक वर्ष के अग्रिम यानी कि एडवांस वेतन पर रख लिया गया। तो जो इसने सेना तैयार की जिसमें तीन लाख सत्तर हजार सैनिक थे, जिन्हें एक साल के अग्रिम यानी कि एडवांस वेतन पर इसने तैयार किया। परंतु अंत में इसने खुरासान के शासक के साथ संधि कर ली और जो सैनिक थे उनसे तो कहा था कि किसी भी वक्त हम अटैक कर सकते हैं और किसी भी वक्त हम राज्य को अपना कर सकते हैं, हड़प सकते हैं, परंतु इसके द्वारा अंत में एक शांतिपूर्ण संधि कर ली गई। किसके द्वारा, तो खुरासान के शासक द्वारा संधि कर ली गई, जिस कारण यह अभियान समाप्त होता है। और इसके बाद जो इसके द्वारा सैनिक यानी कि तीन लाख सत्तर हजार सैनिक थे वो बहुत गुस्सा होते हैं, क्योंकि उनसे कहा गया था कि आप कभी भी तैयार रहना, ठीक है, कभी भी तैयार रहना है और किसी भी टाइम हम किसी से युद्ध कर सकते हैं, यहाँ पर कब्जा कर सकते हैं। परंतु अंत में शांतिपूर्वक संधि हुई, जिस कारण सैनिक काफी गुस्सा हुए, जिसके बाद इसने एक और अभियान किया था। इसने कराचिल अभियान किया तो इसे लगने लगा कि सैनिकों के विद्रोह से बचने के लिए इसने उन्हें हिमालय की दुर्गम चोटी पर कराचिल अभियान करने को भेज दिया। परंतु जहां सैनिक रास्ता भटक गए और कुछ सैनिकों का आपसी विवाद हुआ, जिस कारण वो दोनों सभी एक दो गुट गुट बने होंगे तो वो गुट आपस में लड़ भिड़ कर मर गए, ठीक है। तो इस कारण जो इब्न बतूता है, जो कि कहाँ का यात्री था, मोरक्को का यात्री था, तो उसके द्वारा बताया जाता है कि दस सैनिक ही वापस बचकर आए थे कराचिल अभियान के बाद। और मोहम्मद बिन तुगलक के कार्यकाल में ही मोरक्को का यात्री इब्न बतूता भारत आया था, जो कि मोहम्मद बिन तुगलक के कार्यकाल में मोहम्मद बिन तुगलक ने खुश होकर उसे इब्न बतूता को दिल्ली का काजी भी नियुक्त किया था। तो कराचिल अभियान में किसके द्वारा बताया गया कि सैनिक दस ही बचे तो इब्न बतूता द्वारा बताया गया था। वहीं इब्न बतूता किसके कार्यकाल में भारत आया था, तो मोहम्मद बिन तुगलक के कार्यकाल में आया था। वहीं मोहम्मद बिन तुगलक ने इब्न बतूता को किस पद से सम्मानित किया था, तो दिल्ली का काजी इसने इसे बनाया था। वहीं इब्न बतूता मोरक्को का यात्री था, ठीक है दोस्तों। तो यह थे इसके अभियान, युद्ध और नीतियां, ठीक है। बात बात कर लेते हैं इसके कुछ अन्य बिंदुओं की। तो मोहम्मद बिन तुगलक के कार्यकाल में हरिहर एवं बुक्का जो दो भाई थे उनके द्वारा 1336 में दक्षिण में स्वतंत्र राज विजयनगर की स्थापना की गई। वहीं तेरह में अलाउद्दीन बहमन शाह द्वारा बहमनी साम्राज्य की स्थापना भी की गई। तो इसके कार्यकाल में हरिहर बुक्का दो भाई थे जिनके द्वारा 1336 में दक्षिण भारत में स्वतंत्र राज्य विजयनगर की स्थापना की गई। वहीं तेरह में अलाउद्दीन बहमन शाह द्वारा बहमनी साम्राज्य की स्थापना भी की गई थी। मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु हो जाती है जो कि 20 मार्च तेरह सौ इक्यावन में थट्टा पाकिस्तान में होती है। और इतिहासकार बदायूनी ने इससे इसके बारे में कहा था कि जनता को अपने राजा यानी कि शासक से और शासक को अपनी जनता से छुटकारा मिला था, क्योंकि यह बहुत एजुकेटेड भी था, वहीं बहुत मूर्ख भी था। इसके गलत डिसीजन के कारण दिल्ली सल्तनत में तुगलक वंश कमजोर हो रहा था, तो जिस कारण बदायूनी का कहना था कि जनता को अपने शासक से वहीं शासक को अपनी जनता से छुटकारा मिलता है इसकी मृत्यु के बाद। ठीक है दोस्तों, तो यह हो गया हमारा मोहम्मद बिन तुगलक का भी टॉपिक खत्म। अब जान लेते हैं फिरोज शाह तुगलक और उसके आगे के शासकों के बारे में। फिरोज शाह तुगलक की बात करें तो इसका राज्याभिषेक दो बार होता है। पहला राज्याभिषेक इसका होता है 23 मार्च तेरह सौ इक्यावन में थट्टा पाकिस्तान में। वहीं दिल्ली आने के बाद इसका अगस्त तेरह सौ इक्यावन में राज्याभिषेक होता है। वहीं इसका शासनकाल तेरह सौ इक्यावन से तेरह सौ अट्ठासी तक सैंतीस वर्षों का रहता है। इसकी राजधानी यह फिरोजाबाद दिल्ली में बनाता है। वहीं इसे सल्तनत काल का अकबर भी कहा जाता है। और इसकी मृत्यु होती है 20 सितंबर तेरह सौ अट्ठासी को जौनपुर में। तो पढ़ लिया हमने, इसका राज्याभिषेक होता है दो बार, तेरह सौ इक्यावन तेईस मार्च, अगस्त तेरह सौ इक्यावन, शासनकाल सैंतीस वर्षों का तेरह सौ इक्यावन से अट्ठासी तक तेरह सौ, फिरोजाबाद में और राजधानी बनाता है, सल्तनत काल का अकबर कहा जाता है। वहीं 20 सितंबर तेरह सौ अट्ठासी को जौनपुर में इसकी मृत्यु हो जाती है। यह इसका बेसिक इंट्रोडक्शन। तो आइए जानते हैं इसके कार्यों के बारे में। फिरोज शाह तुगलक के कार्यों की बात करें तो इसके द्वारा ऋण की समाप्ति की गई। वहीं राजनीतिक अपराधों में दंड को भी परिवर्तन किया गया, सरकारी सेवाओं को वंशानुगत बनाया गया, नकद वेतन की जगह पर जागीर देने की व्यवस्था की गई, मुद्रा सुधार किया गया, नगरों का निर्माण किया गया, नहरों का सॉरी, और इसके अलावा दासों में प्रेम व सिफे खाना की व्यवस्था भी इसके द्वारा की गई थी, जिन्हें हम डिटेल में जान लेते हैं। पहला कार्य था ऋण समाप्ति। तो फिरोज शाह तुगलक जब शासन में आया तो उसके द्वारा जो किसानों का ऋण यानी कि कर्ज था वो माफ कर दिया गया जो उन्होंने सरकार से लिया था। इसके अलावा इसने द्वारा, इसके द्वारा मुख्य चार प्रकार के कर ही लगाए गए। ठीक है दोस्तों, पिछले जो शासक थे वो बहुत सारे कर लगा देते थे, जिस कारण इसने सारे कर बंदी किए और मुख्य चार करों को ही चलाया, जिसमें पहला कर था जजिया कर। तो जजिया कर गैर मुस्लिमों पर लगाया जाता था। वहीं खम्स जो कि युद्ध में लूटे हुए सामान पर कर लगाया जाता था। खराज था जो लगान दिया जाता था लोगों से। इसके अलावा जकात, यह इस्लाम धर्म में अढ़ाई यानी कि इस्लाम धर्म के अनुसार अढ़ाई प्रतिशत यानी कि 2.5 परसेंट अमीर तबके के लोगों से कर लिया जाता था, वहीं असहाय वो गरीब लोगों को दिया जाता था। ठीक है दोस्तों, मान लो ये एक्स है, यह क्या है, अमीर है, और वाई क्या है, तो यह गरीब है, तो यह एक्स है, एक्स की इनकम से 2.5% कर लिया जाएगा। ठीक है, वो एक महीने में अगर दस हजार रुपये कमा रहा होगा तो उससे ढाई सौ रुपये लिया जाएगा और इसके अलावा वाई को यह रुपया दिया जाएगा जो कि गरीब होंगे। ठीक है दोस्तों, तो इसके अलावा मुख्य चार ही कर लगाए गए थे। यह था इसका पहला कार्य, ऋण समाप्ति और कर व्यवस्था। इसने राजनीतिक अपराधों में दंड भी परिवर्तित किए गए। तो फिरोज शाह तुगलक ने राजनीतिक अपराध जैसे राजद्रोह हो गया, गमन जैसे दंड विधान में परिवर्तन करके कठोर दंड को सामान्य दंड कर दिया था। तो हमने पढ़ा था कि जो पिछले शासक थे वो कूट कूट के मारते थे। ठीक है, अगर किसी ने अपराध किया था तो उन्हें बहुत पेलेंगे। ठीक है, वहां पर वो उन्हें मृत्यु दंड भी दे सकते हैं या आजीवन कारावास भी दे सकते हैं या कहीं से फांसी दे सकते हैं, कुदा सकते हैं, ठीक है, चुनवा सकते हैं। परंतु इसके द्वारा राजद्रोह और गमन के जो मामले होते थे उसमें कठोर दंड की जगह पर सामान्य दंड, या पांच साल की सजा होगी, दस साल की होगी या पांच छह महीने की होगी, इतनी सजा दी जाती थी। इसके द्वारा इसके अलावा सरकारी सेवाओं को वंशानुगत भी बनाया। तो जैसे किसी का पप्पा काम कर रहा है यहाँ पे, तो उसके पापा को यहाँ से मृत्यु होगी, किसी के पिता की या किसी के ससुर की या किसी के मालिक की मृत्यु हो जाती थी, तो वो यहाँ पर नए जो लोग हैं उनको हायर नहीं करता था, तो पुराने लोग यानी कि उसके बेटे को हायर कर लेगा। अगर मान लो ए ए कोई शख्स है तो इसकी मृत्यु हो जाती थी, तो उसका बेटा होता था बी या सी, उसका दामाद या दास, तो उसे हायर करेगा, ना कि किसी अन्य बंदे को। तो इसके द्वारा सरकारी सेवाओं में कार्यरत लोगों की जगह पर जगह लोगों को वंशानुगत बना दिया गया था। ठीक है दोस्तों, यानी कि बाप मरेगा तो बेटा करेगा, बेटा मरेगा तो उसका बेटा करेगा। ठीक है, यह था इसकी क्या सरकारी सेवाओं की नीति। इसके द्वारा नकद वेतन की जगह पर जागीर देने की व्यवस्था भी की गई। तो हमने पढ़ा था इल्तुतमिश द्वारा इक्ता प्रणाली चालू की गई थी, परंतु अलाउद्दीन खिलजी ने सारी चीजें बंद कर दी थी। लेकिन फिरोज शाह तुगलक द्वारा फिर से एक बार यह शुरू किया गया, जहां पर वो उच्च सैनिकों को नकद वेतन की जगह पर जागीर यानी कि भूमि का टुकड़ा दिया करता था, जो कि इल्तुतमिश द्वारा शुरू किया गया था। फिरोज शाह तुगलक ने मुद्रा सुधार के लिए भी कार्य किया। तो हमने पढ़ चुके हैं कि मोहम्मद बिन तुगलक ने किस प्रकार मुद्रा की धज्जियां उड़ाई थी, जहां उसने तांबे और कांसे के सिक्के चलाए थे, परंतु वो चल नहीं पाए थे और नकली सिक्कों का प्रचार हो गया था। तो फिरोज शाह तुगलक ने मुद्रा सुधार के लिए तीन प्रकार की मुद्राएं चलाई, जहां उसकी पहली मुद्रा थी संसगनी। तो संसगनी यह चांदी की मुद्रा होती थी जो कि टंक के मूल्य वन बाई सिक्स यानी कि छह परसेंट ही हुआ करती थी। इसके अलावा इसने अध चलाई, यह एक तांबे की मुद्रा होती थी जो कि जीतल के मूल्य के वन बाई टू परसेंट यानी कि वन बाई टू यानी कि दो परसेंट ही हुआ करती थी। और तीसरी मुद्रा थी विक, यह तांबे के मूल्य, यह तांबे की मुद्रा होती थी जो कि जीतल के मूल्य के वन बाई फोर यानी कि चार परसेंट ही हुआ करती थी। तो मुद्रा नीति किसने चलाई थी? तो इल्तुतमिश ने चलाई थी, जहां उसने जीतल चलाया था, परंतु इसके द्वारा भी मुद्रा सुधार के लिए कार्य किए गए और तीन प्रकार की मुद्राएं चलाई गई जो कि निम्नलिखित हैं। ठीक है, फिरोज शाह तुगलक द्वारा नहरों का निर्माण भी किया गया। तो फिरोज शाह तुगलक ने नहरों का निर्माण करने में सबसे अधिक योगदान निभाया, क्योंकि फिरोज शाह तुगलक के कार्यकाल में ही सबसे अधिक नहरों का निर्माण करवाया गया, जो कि दिल्ली और हरियाणा के मध्य हुआ। वहीं जो किसान इन नहरों से सिंचाई करता था तो उसे कर देना होता था, जो कि कर, जिस कर को नाम दिया गया था हके सर्व। तो हके सर्व कर का नाम से जाना जाता था जो भी इन नहरों से सिंचाई करता था। वहीं यह उत्पादन का, ठीक है, उत्पादन का वन बाई टेन यानी कि दस परसेंट देना होता था। ठीक है दोस्तों, तो यह था इसका नहर निर्माण का मुख्य उद्देश्य। जान लेते हैं फिरोज शाह तुगलक के कार्य में अगला कार्य दास प्रेम। तो फिरोज शाह तुगलक दास प्रेमी था, तो जिस कारण उसके द्वारा एक लाख अस्सी हजार दास रखे गए थे अपने कार्य के लिए। वहीं इन दासों के नियंत्रण के लिए उसने दीवाने वेदगान नामक एक दास विभाग की स्थापना की थी और दासों को यहाँ पर एक से दस टका टंक वार्षिक वेतन दिया जाता था। इसके द्वारा शिफाखाना यानी कि निःशुल्क चिकित्सा की व्यवस्था भी की गई। तो फिरोज शाह तुगलक के कार्यकाल में अनेक निःशुल्क चिकित्सालय बनवाए गए, जहां उनका नाम दारुल सफा नाम से जाना जाता है। वहीं फिरोज शाह तुगलक द्वारा ही ब्राह्मणों पर जजिया कर भी लगाया गया था, जिसे हम पढ़ लेते हैं। अगर बात करें जजिया कर की, तो मोहम्मद बिन कासिम द्वारा जजिया कर शुरू किया गया, जो कि गैर मुस्लिमों पर लगाया जाता था, परंतु यह बच्चों पर हो गया, औरतों पर हो गया, बूढ़ों पर हो गया, विकलांगों पर हो गया और ब्राह्मणों पर हो गया, नहीं लगाया जाता था। परंतु फिरोज शाह तुगलक ने यह ब्राह्मणों पर भी लगाया। फिरोज शाह तुगलक ने यह ब्राह्मणों पर भी जजिया कर लगाया, परंतु अकबर द्वारा पंद्रह में यह कुछ टाइम के लिए बंद कर दिया गया और इसके बाद जो मुगल वंश का शासक आया औरंगजेब, उसके द्वारा सोलह सौ उनहत्तर में, ठीक है, सोलह सौ उनासी में सॉरी, पुनः शुरू कर दिया गया। तो पंद्रह सौ चौसठ में अकबर द्वारा बंद किया गया था, पर सोलह सौ उनासी में औरंगजेब ने इसे फिर से शुरू किया और वहीं एक अगले मुगल शासक मोहम्मद शाह रंगीला द्वारा सत्रह सौ बीस में इसे पूर्ण रूप से बंद कर दिया गया जजिया कर को। ठीक है, बात बात कर लेते हैं फिरोज शाह तुगलक की मृत्यु की। तो फिरोज शाह तुगलक की मृत्यु 20 सितंबर तेरह सौ अट्ठासी में जौनपुर में हुई। वहीं इसे हौज खास परिसर दिल्ली में दफनाया गया था। ठीक है, यह हो गया फिरोज शाह तुगलक का जीवन से अंत तक का सफर। तो अब जान लेते हैं एक बार इसके अगले शासक जो कि निकम्मे निठल्ले टाइप के थे, तो उनके बारे में जान लेते हैं। फिरोज शाह तुगलक के बाद जो शासन में आए वो थे तेरह सौ अट्ठासी से तेरह सौ अट्ठावन तक जो आए थे वो आए थे गयासुद्दीन द्वितीय, अबू बक्र, नसीरुद्दीन, अलाउद्दीन और नुसरत शाह शासन किया। इनके बारे में इतना है नहीं और कुछ काम के थे भी नहीं और एक एक दो दो साल के लिए आए थे, जो कि कौन कौन थे, गयासुद्दीन द्वितीय, अबू बक्र, नसीरुद्दीन, अलाउद्दीन, नुसरत शाह शासन किया तेरह सौ अट्ठासी से तेरह सौ अट्ठानवे तक। और उसके बाद तेरह सौ निन्यानवे से चौदह सौ बारह तक महमूद शासन में आया और यह तुगलक वंश का अंतिम शासक के रूप में इसने शासन किया था। नसरुद्दीन महमूद शाह के बारे में जाना तो तेरह सौ अट्ठानबे और निन्यानवे में महमूद के कार्यकाल में तैमूर के उत्तर भारत में आक्रमण किया। तैमूर ने उत्तर भारत में आक्रमण किया किसके कार्यकाल में, तो नसरुद्दीन महमूद शाह के कार्यकाल में, जिस कारण दिल्ली सल्तनत से मालवा, खानदेश और गुजरात अलग हो गए थे। यह तीन राज्य अलग हो गए थे यहाँ से। वहीं तैमूर द्वारा तेरह सौ छियानवे और सत्तानवे में तैमूर ने उच्च और दिला, दीपालपुर को भी अपना क्षेत्र बना लिया था। ठीक है, इस क्षेत्र को यह जीत गया था। नसरुद्दीन महमूद शाह को गिरफ्तार कर लिया गया था, परंतु 1405 से सुल्तान महमूद शाह वापस दिल्ली लौटा और 1412 तक शासन किया और इसकी मृत्यु के बाद दौलत खान नाम के सरदार ने दिल्ली पर अपना अधिकार कर लिया था। तो जैसा कि हमने पढ़ा था कि महमूद शाह तेरह सौ निन्यानवे में आया था शासन में, उसके बाद युद्धों में इसे गिरफ्तार कर लिया गया था, पर यह 1405 में फिर से वापस आया। वहीं 1405 से 1412 तक इसने शासन किया, परंतु इसकी मृत्यु के बाद दौलत खान ने एक सरदार था जो दिल्ली का, उसके द्वारा दिल्ली में अपना अधिकार कर लिया गया और उसके बाद 1414 में खिज्र खां द्वारा एक नए वंश सैयद वंश की स्थापना की गई, जो कि हम अगली वीडियो में पढ़ेंगे। ठीक है दोस्तों, तो यह था आज का हमारा टॉपिक, जहां हमने क्या पढ़ा, तो हमने पढ़ा तुगलक वंश के बारे में पहले से आखिरी। तो, तो आशा करता हूं कि आपको डिटेल वीडियो अच्छे से समझ आई होगी। अगर अच्छे से समझ आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर से करना। मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में सैयद वंश को लेकर, तब तक प्यार बनाए रखें, खुश रहें, खुशियां बांटते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।